आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। कैसे हैं आप? मैं तो ठीक हूँ और आशा करती हूँ आप सब लोग भी ठीक होंगे। आज का जो डिज़ाइन है बहुत ही अलग सा है और बिल्कुल यूनिक सा डिज़ाइन है, एकदम latest है। और ये वाली देखिएगा कलर कॉम्बिनेशन भी इतने ही प्यारे हैं, लेकिन कैमरे को ये कलर कॉम्बिनेशन बिल्कुल पसंद नहीं आते क्योंकि इसका कलर अच्छे से कैप्चर ही नहीं करता। ये देखिएगा कभी डार्क आएगा कभी लाइट आएगा, लेकिन मैं बता दूँ ये कलर कॉम्बिनेशन बहुत प्यारा है। ये शी ग्रीन है, थोड़ा सा डार्क वाला, ज़्यादा डार्क नहीं है, हल्का सा डार्क है, लेकिन शी ग्रीन कलर है। और ये पीच कलर है जो हल्का सा ऑरेंज की टाइप आता है वो वाला। दोनों ही कलर कॉम्बिनेशन में बहुत ही प्यारा ये डिजाइन बन के आया है। बाद में जो फोटो ऐड करूँगी उसमें दिखाऊंगी कितना प्यारा इसका कलर कॉम्बिनेशन है। चलिए चलते हैं अपने डिजाइन की तरफ। ये देखिएगा, ये मैंने डिजाइन बनाने के लिए बॉर्डर इसमें बना लिया है। आप अपना अकॉर्डिंग, अपने प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग ही अपना बॉर्डर बनाना, बड़ा या छोटा जैसा भी आपको पसंद है। मैंने छोटा सा बनाया है और नॉर्मल ही बनाया, उल्टा सीधे वाला। दो रो बना के इसमें कंप्लीट करी है, एक सीधी एक उल्टी। ठीक है, अब ये डिजाइन की फर्स्ट रो है। डिजाइन जो है मेरा छः छः फंदों के मल्टीपल चलेगा। और ये पहला वाला फंदा मेरा एक्स्ट्रा है, इसमें दो फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं मैंने इसमें। ये वाला पहला फंदा एक्स्ट्रा ये मेरा डिजाइन का है। सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ लेके आएंगे ऐसे और पांच फंदे स्लिप करेंगे, एक दो तीन चार पाँच। यही पांच फंदे बार बार हम रिपीट भी करेंगे। ये ये देखेगा धागा हम पीछे करेंगे और इसको हल्का सा हम लूज छोड़ेंगे, टाइट बिल्कुल नहीं करेंगे, नहीं तो डिजाइन में सुकड़ा हुआ जाएगा। ठीक है, हल्का सा लूज छोड़ेंगे ताकि इसमें फिनिशिंग आए। आगे से छः फंदे रिपीट करेंगे, एक फंदा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ लेके आएंगे, पांच फंदे स्लिप करेंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। धागा पीछे करेंगे, वही हल्के से लूजी के साथ एक फंदा बनाएंगे। यहाँ से फिर रिपीट करेंगे, एक फंदा बनाया, धागा अपनी तरफ लेके आएंगे, दो तीन चार पाँच, पाँच फंदे स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा। इसमें हमें तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, एक डिजाइन का और दो फंदे हमारे एक्स्ट्रा, तभी ये डिजाइन हमारा अच्छे से एडजस्ट हो पाएगा। ठीक है, ये ऐसे एक इस तरीके से ये देखिएगा, ये डिजाइन की उल्टी साइड है और उल्टी साइड हम जितनी भी इसमें रो आएंगी सभी उल्टी उल्टी बना के ही कंप्लीट होंगी। पहली रो बताऊंगी, उसके बाद नहीं बताऊंगी, ठीक है, क्योंकि ये डिजाइन थोड़ी सी लंबी बनेगी, पूरी उल्टी उल्टी बना के ही कंप्लीट करेंगे। चलिएगा कर लेते हैं थर्ड रो। अब ये डिजाइन की थर्ड रो है यहाँ पे, ये देखिएगा, पहले वाला फंदा बनाएंगे, सेकंड वाला भी बनाएंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे, पांच फंदों को फिर से हम स्लिप करेंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच।
सभी फंदों को जो भी हम ये धागे छोड़ेंगे इनको हल्का सा लूज ही छोड़ेंगे, टाइट बिल्कुल नहीं करेंगे। धागा अपनी तरफ ये इस तरीके से। ये डिजाइन बहुत ज़्यादा सुंदर बनता है, बहुत ज़्यादा लगा है और पता नहीं इस कलर कॉम्बिनेशन में ये इतना प्यारा लगा है, बेहद खूबसूरत बन के आया है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करना इसको। ये देखिएगा इस तरीके से। अब उल्टी साइड है, उल्टी साइड फिर इसकी उल्टी उल्टी बना के ही कंप्लीट करेंगे। ये देखिएगा ये चारों बन के कंप्लीट होगी। इसी तरह से हम इसकी छः रो और बनाएंगे, सेम सेम छः रो बना लेते हैं और उसके बाद फिर हम आपको मिलते हैं क्या करना है हमें इस डिजाइन में। सिर्फ इसी तरह से बनाते हुए छः रो, उल्टी साइड से उल्टी और सीधी साइड से ऐसे ही ये स्लिप कर ऐसे, ठीक है। चलो बना लेते हैं। ये देखिएगा इस तरह से ये यहाँ पे हमने पांच आए हमारे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पांच बन गए। अब इसकी उल्टी साइड है और उल्टी साइड से इसमें हम अपना सेकंड कलर लगाएंगे यहीं से, और पूरी रो बनेगी उल्टी उल्टी लेकिन सेकंड कलर के साथ, ठीक है। चलो पूरी रो को बना लेते हैं सेकंड कलर के साथ उल्टा उल्टा इस तरीके से। अब ये देखिएगा यहाँ से देखिएगा ये दस रो का डिजाइन बन चुका है। अब यहाँ से हम रो ग्यारह शुरू करेंगे अपनी, और इसमें हमें क्या करना है, ये पहला फंदा स्ट्रा है, ये बनाया, दो तीन फंदे हम इसमें डिजाइन के बनाएंगे, एक दो और ये तीन। तीन फंदे के बनाने के बाद जो ये पहले वाला है यहाँ पे हमारा धागा, इसको हम ऊपर लेके आएंगे इस तरीके से, लेकिन पहले वाला ध्यान रहे, सिर्फ पहले वाला, ठीक है। और इसको इस तरीके से लेके आएंगे और ये वाला फंदा इसके ऊपर से हम गिरा देंगे और इसको यहाँ पे बनाएंगे, बिल्कुल सीधा बनाएंगे, सिर्फ इस तरीके से, ठीक है। आगे बनाएंगे फंदे हम, एक दो और ये तीन चार और ये पाँच। पाँच फंदे बनाने के बाद फिर से सेम रिपीट करेंगे हम, इसको यहाँ पे ऐसे लेके आएंगे और जो ये पहले वाला फंदा वो है धागा हमारा, इसको लेके आएंगे यहाँ ऊपर इस तरीके से, और ये पिंक वाला इसके ऊपर से गिरा देंगे ऐसे और इसको बना लेंगे सीधा, क्योंकि नहीं तो एक फंदा बढ़ जाएगा, तो बढ़ाना नहीं हमें, साथ के साथ घटा देना। पांच फंदे फिर बनाएंगे बीच में, पांच के बाद फिर सेम रिपीट करेंगे इसी तरीके से।
ये पहले वाला फंदा लेके आना है हमें, धागा जो नीचे है, पहले वाला बिल्कुल एकदम, और इसके ऊपर से गिरा देंगे। इसीलिए मैंने बोला था आपको कि थोड़ा लूज रखना, क्योंकि ये ऊपर आने वाले हैं सारे फंदे। ये देखिएगा, उल्टी साइड से सारी रो हमारी उल्टी ही बनेगी, तो मैं उल्टी रो बना लेती हूँ। अब देखिए फिर से हम इसी तरह से बनाना है हमें सारा, ये जितने भी फंदे हैं हमारे। फिर से हम अब सेकंड वाला लेके आएंगे, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है हमें बिल्कुल एकदम नीचे से शुरू करते हुए लेके जाने हैं, कोई बीच का ना जाए, नहीं तो फिर ये बिल्कुल भी सुंदर नहीं लगेगा देखने में, ठीक है। इसी तरह से करते हुए हम सभी फंदों को बनाएंगे इसी तरह, और ये सभी धागों के साथ हम बना के आपको फिर इसका फाइनल लुक दिखाते हैं। अगर एक एक बताऊंगी तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी मेरी। ये देखो ऐसे ऊपर से इसको गिरा देंगे यहाँ पे। इस तरीके से, ठीक है। चलिएगा इसी तरह से बनाते हुए पूरी रो भी बनाते हैं और ये आगे के सारे फंदे भी इसी तरह से बनाते हैं। फिर मैं आपको दिखाती हूँ उसका फाइनल लुक भी किस तरह से बनेगा। ये देखिएगा दस रो बन के इसकी कंप्लीट भी होगी और इतना प्यारा सा इसका लुक भी आया है। अब यहाँ से हम इसका फर्स्ट कलर अपना लग बनाएंगे, उल्टी उल्टी रो बना के। ये देखिएगा ये इस तरह का इसका लुक आया है। बीस रो का डिजाइन है ये। दस रो हम ब्लू कलर से बनाएंगे, दस रो हम बनाएंगे पिंक कलर से, ठीक है। और यहाँ से अब यह हमारा ये फर्स्ट कलर अपना लगाएंगे और उल्टी उल्टी रो बना के कंप्लीट करेंगे। अब इसका ये मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ किस तरह का आया। ये देखिएगा कितना प्यारा और कितना खूबसूरत बना है। अगर ये मेरा डिज़ाइन आपको पसंद आया है या आपको मेरे बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए thank you.